हेलो गाइज मेरा नाव इशानकान तो चले फिर वीडियो को शुरू करते आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा इंट्रस्टिंग होने वाली क्योंकि आज की वीडियो है इसके उपर जैसा कि आप देख सकते हैं यह यू शेप की एक रॉड सी दिखरी आपको और वायर लगा ह हुआ है एक हीटर सबसे सबसे हीटर यह मातर 40 रुपे का मुता है क्योंकि 30 रुपे की यहाली लगाले प्लेट आती है और यह आता है 10 रुपे का वायर तो बिना कोई करते हैं इसको और जो कि बने बालीर है यहां नीचे आप देख सकते हैं यहाँ ब्लटी रखी है यहाँ पर मैंने लगा रहा है तो क्या करते हैं सबसे पहले क्या करेंगे कि इसको हम प्लक को इसमें लगाएंगे और गाईज अभी के लिए तो क्या करते हैं सीधा पहले इसको इसमें डाल के रखते हैं और प्लक को इसमें लगा देते हैं तो गाईज देखिए यह मैंने इस हागे करके दिखा दीजिए और है कि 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 अब ही मैं मैं हम उपपर वाले बोट में बादा तो गाई देखिए यह कुछ इस तरीके से लगागग में आपको आ बऋमिए उसके बात छोड़ दीजे और यह अपने आपी वर्क करता रहेगा आप देख सकते हैं इसमें ध्यान से देखें बुलबुले निकलने लग गए हैं इसमें गाइस और यह बहुत अच्छे तरीके से वर्क करता है बहुत सस्ता है और इसकी हीट भी बहुत जाद देखें गाइस बुलबुले निकलने लग गए हैं आप को पूरा पानी एकदम गरम कर देगा और डगास देखिये जैसा मैं देख रहा हूं अगर आप साइट साइट से जैसे हम नॉर्मल हीटर लगाते हैं उसमें से बुलबुले आने लगए हैं तो थोड़ा सा अब देखें यहां इस साइड़ में देख सकते हैं और ये करन्ट ही मतब यह वाला हीटर करन्ट नहीं मारता बिल्कुल भी तो गाज देखे साइड साइड से देखे आप वो पानी उबलने लग गया आप उधर से देख सकते देखे काज पानी हिल रहा है उधर से ऐसे देखे आप गया आप शबलन से देखे वाला है पाना वाला तो मैं भी तो हुआने काल भी पानी हिल पानासे जब दैट जाब पानासे जबलने ऎं नहीं वह जाए मुर में उघए से दो आखे शयाखे जासे देखे sl trochę ्याज्ड़ के वाला हीज़ टक्की जाए लगत दे तो गाइस देखे भाफ निकलने लग गई है आपको दिख रही होगी गाइस देखे यहां से देखे गाइस भाफ निकलने लग गई है जैसे देखे यह देखे गाइस भाफ निकलने लग गई है आप देख सकते हैं इतनी सी देर में ही गाइस देखे भाफ निकलने लग गई ह है इसमें से ये देख laws천 और हमारा पानी गरम ऑच कहा एक दम आप इससे मुह दो सकते हैं या हाथ हो सकते जिए तो ग्ईच देखे मैंने इसे निकाल लिया हैं किवाद पानी बीदेखे एधर का साइठ गरम हो चुका है एक दम इस में से पानी आप देख सकते हैं ऑगाइस अभी वी सच में काफी गरम है मैं इसे चून नी सकता देखेगाइस कितना घरम हैं तो यह कुछ इस तरीके से वर्क करते हैं तो गाइस बहुत यह आसानी से आप इसे घर पर बना सकते हैं बस पुरा बॉक्स है ढईक कुछ वाइएब इस वीडियो में दिखाया तो चले फिर सीख लेते किस तरीके से हम ऐसा हीटर बना सकते हैं तो गाइज वीडियो को शुरू करते हैं तो देखे गाइज मैंने यह ले लिया है जो आरन का एलिमेंट होता है अभी मेरे पास यह पूरा बॉक्स है देखे लिखाया है लाइट वेट आयरन एलिमेंट और सबसे बड़ी बात देखें made in India जैसा कि आप देख पारें made in India यह 100% सेफ है और देख पारे होंगे आप यह 100% सेफ है अब हमें क्या करना है यह से बाहर निकाल लेते हैं फटाफट से तो इसके साथ दो पेच आये हैं और यह एलिमेंट है इसके अलावां इसके साथ कुछ भी नहीं आया जैसा कि आप देख सकते हैं जो आप घर में यह हमारे प्रेस करने के लिए यूज की जाते है कपड़ों पर यह उसका एलिमेंट है और यकीन मान यह बहुत अच्छे तरीक यह जाएं जो फोपर वायर यूज कीजिए क्योंकि वह जल्दी से हीट नि होगा और गरम नियूगा अगर आप कम गेज का वायर यूज करेंगे तो वह जल्दी हीट होने लग जाएगा और गल भी सकता है इसलिए तो गैस देखिए यह कुछ मैंने इस तरीके के वायर्स इन्हें फटाफट से cut कर लेते हैं और copper wire को इसके अंदर से बाहर निकाल लेते हैं तो guys देखेए मैंने चील के एक का copper wire बाहर निकाल दिया दूसरे को भी निकाल लेते हैं तो guys देखेए यह दूसरा वाला भी निकल चुका है अब हमें क्या करना है कि इसमें इसे मंदब फसाद है इना है धेखें कुछ इस तरीके से लगाके और इसको wire को tight कर देंऊ है हम इसमें glue gun या कोई sholding नहीं कर सकते हैं इसमें लगाके क्योंकि ये heat होगा हेट होने के बाद ये पिगल के बैसे विनकल जाएगा तो हमें क्या करनापटेगा कि इसमें हम सीधा ही ऐसे लगा के और tight कर देंगे ताकि हमें कुछ करने कि जोटनाप़े देखिए अब ये विल्कुल tight हो जुका है निकलेगा नहीं बस हमें इसमें पानी नजाननें के लिए जुगार करना पड़ेगा तो उसके लिए हम M seal लगाएंगे तो guys देखिए ये मैंने M seal ले लिए हैं और अब हमें क्या करना है इस M seal को ही उसी में लगाना है तो सबसे पहले इसे निकालते हैं और mix कर लेते हैं तो guys जब तक मैं mix कर रहा हूँ और वीडियो का like कर दीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो में बने रही है आगे देखने के लिए तो guys देखिए मैंने M seal mix कर दी है और अब हमें क्या करना है इस तरीके से कुछ इस तरीके से ऐसे करके लगा देना है जैसा कि आप देख पारें कुछ अच्छी तरीके से लगाई है ताकि इसके अंदर पानी न जाए इसमें दिखके था बस पानी नहीं जाना अच्छी है यहां से तो मैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसे लगा दे रहा हूँ और वायर के पास से भी टाइट कर देंगे कि वायर में भी अच्छे से चिपक जाए तो गैस देखिए यहाँ से थोड़ी सी और कमपड़ रही है तो थोड़ी सी और लेनी पड़ेगी देखिए यहाँ से थोड़ी सी और लेनी पड़ेगी हमें तो थोड़ी सी और ले लेते हैं तो गैस देखें यहां पर लगा गयो और यह अच्छे से हमारा एक पैक हो चुका है तो देखें यह कुछ इस तरीके का दिख रहा है दूसरे में भी लगा लेते हैं इसी तरीके से तो गैस देखें मैंने दूसरे में भी लगा दिया है और अब इसे सूखने के लिए रख दे झाल झाल